जैश्री राधे, पुझे श्री सद्गुर्दे भगवान के चड़नों में प्रणाम परम पुझे श्री भाई जी कहते हैं श्री भगवन नाम चिंतन एवं नाम महिमा के बारे में भगवान का नाम भगवान का ही अभिन्न स्वरूप है और वह भगवान की ही शक्ति से भगवान से भी अधिक शक्ति शाली और एश्वर्यवान है जैसे किसी महान वैभव शाली समराट को अपने खजाने की असंख्य धनराशी की संख्या का पता नहीं रहता इसी प्रकार नामी भगवान भी अपने नाम की अनंत गुणावलियों का पता रखना नहीं चाहते यह भी उनका एक महान गुण है भगवान के जिस मंगल में नाम से पंचम पुर्शार्थ रूप पंचम पुर्शार्थ रूप भगवत प्रेम की प्राप्ति हो सकती है उसके बदले में मुक्ष की चाह करना भी प्रेमियों ने कामना माना है अतैव लोग पर लोग की किसी भी शुद्र महान कामना में नाम का प्रियुक करना एक प्रकार से अविवेक या मूर्खता ही है लोग पर लोग के जो भोग हैं सभी दुख योनी और विनाशी हैं ऐसे मधुर विश रूप विश्यों की चाह करना और नाम के बदले में उन्हें चाहना मूर्खता है तुलसिदास हरी नाम सुधात जी सठ हठी पियत विशय विश मांगी अतयव बुद्धी मान और अपना यथार्थ कल्यान चाहने वाले पूरुष का यही करतव्य है कि वह अपने जीवन को भग्वन नाम में बना दे और नाम के फलस्वरूप उत्तरोत्तर बढ़ती हुई नाम निष्ठा की ही कामना करे यही नाम का आदर है और इसी भाव से नाम का जब करना चाहिए परंतु जब तक यह भाव जागरत ना हो तब तक किसी भी भाव से किसी भी सतकामना को लेकर नाम का आश्रे लेने में कोई आपत्ती नहीं ऐसा करना मुर्खता होने पर भी पाप नहीं है वरम करतव्य है अवश्य ही जिसमें किसी दूसरे का जरा भी अहित होता हो और परिणाम में अपना भी अहित होता हो ऐसे किसी कारे की सिध्धी के लिए भगवान के नाम का प्रियोग कभी नहीं करना चाहिए जब तक भगवान के नाम में रती ना पैदा हो जाए तब तक रुची के साथ भगवान का नाम लेना चाहिए जब तक रुची ना पैदा हो तब तक भगवान के नाम का अभ्यास करना चाहिए और अभ्यास की द्रड़ता न होने तक अमोग ओशद के रूप में भगवान का नाम लेना चाहिए भगवान का नाम नित्य मधुर और दिव्य अमरित रूप है उधारण के लिए, मिश्री मीठी होने पर भी पित्त के रोगी की जीब कड़वी होने के कारण मिश्री कड़वी लगती है मिश्री के सेवन से पित का शमन होने पर जब जीब का कड़वा पन मिट जाता है तब मिश्री मीठी लगने लगती है क्योंकि वह मीठी ही है इसी प्रकार पूर्व संचित कर्म मल के कारण हमारी दूशित व्रत्ती जब तक भगवान के नाम के माधुर्य का अन्भव नहीं करती बलकि उसे कड़वा समझती है तब तक दवा के रूप में जबरदस्ती उसे लेते रहना चाहिए लेते लेते कर्म मल का शमन होते ही भगवान की सहज नाम माधुरी का स्वाद आने लगेगा परंतु यह इस मर्ण रखना चाहिए कि नाम का आश्रे कल्युग में सबसे बड़ा आश्रे है इस एक ही आश्रे से सर्वांगिन पून सफलता प्राप्त हो सकती है अतैव नित्य निरंतर भगवान के नाम का सेवन करना चाहिए और जहां तक बने नाम का सेवन भगवान के नाम में प्रेम व्रद्धी के लिए ही करना चाहिए किसी भी लौकिक पारलोकिक इच्छा की पूर्ती के लिए नहीं करना चाहिए नाम का फल अचिंते और अमुल्य है उनकी वास्त्विकता पर ध्यान ना देकर उसमें भरे वास्त्विक सत्य को ग्रहन करना चाहिए नाम का जब मानसिक, उपांशो और वाचिक तीन तरह से हो सकता है नाम जब में जितनी सूछमता हो उतना ही वह श्रेष्ट है पर नाम कीर्टन में जितना ही वानी का सपस्ट उचारण और उदगोश हो उतना ही श्रेष्ट है अपनी अपनी स्थिती और रुची के अनुसार जब कीर्टन करना चाहिए भगवान के सभी नाम समान महत्व रखते हैं किसी भी नाम में उच नीच का भाव न रख कर अपने लिए जो भी नाम विशेश प्रिय लगता हो या रुची कर जान पड़े उसी का नाम जप या कीर्टन करना चाहिए ये दपी समस्त भगवन नामों की महिमा समान ही है तथा पी जो नाम अपने को प्रिय लगें उनके कीर्टन से अनायास ही अपने अभिश्ट मनूरत की सिध्धी हो जाती है विभिन रुची वाले लोगों का क्रमशे सभी नामों में प्रेम संभव हो जाता हैं और फिर वे सभी नाम उने प्रिय हो जाते हैं अतेव भगवान के जिस नाम या जिन नामों में अपना मन लगता हो उसी का जब करें परन्तु नाम जब करने वालों के लिए यह परम आवश्यक है कि वे प्रति दिन नियम पूर्वक अधिक से अधिक संख्या में नाम जब आवश्य करें इस नियमित जब के अतिरिक दिन रात बिना संख्या के नाम जब होता रहें इसके लिए सावधानी के साथ प्रत्न करता रहें नियमित संख्या के नाम जब का द्रड नियम होने से उतना जब तो प्रति दिन पूरा हो ही जाएगा नहीं तो नियम ना रहने पर किसी भी आवश्यक अनावश्यक कार्रे में समय लग जाएगा और जो सबसे पहले करने योग्य तथा सबसे अधिक महत्पून करतवे एवं जीवन में अति आवश्यक कार रहें वह नाम जब छूट जाएगा मन धोका देकर समझा देगा नियम थोड़े ही है यह बहुत जरूरी काम है पहले इसे कर लेना चाहिए फिर व्यर्थ की बातचीत भी जरूरी काम हो जाएगी परन्तु बड़ा नियम होने पर उतना समय नाम जब में अवश्य लगेगा और नाम जब होने से भगवान के साथ पृत्यक्ष संबंध कम से कम जीव का तो बना ही रहेगा उतने समय तक वानी का संयम ही नहीं होगा वानी का यथार सदुपयोग होगा क्योंकि वानी का सदुपयोग भगवान के नाम गुण गान में ही है उतने समय तक प्रमादवश होने वाले मिथ्या भाषन पर निंदा से रक्षा होगी कम से कम व्यर्थ भाषन से जीब की रक्षा होगी प्रमाद युक्त वानी के कारण होने वाले दुश परिणामों से बचाव होगा और नाम जप रूप सबसे महानलाप प्राप्त होगा लगातार नियमित जप होने से वानी का वैसा अभ्यास हो जाएगा जिससे वानी सहज ही अपने आप नाम जप करती रहेगी और इससे फिर मन भी लग जाएगा तुलसिदाज जी कहते हैं सकल अंग पद विमुख नात मुख नाम की ओट लई है मेरे सारे अंग आपके चर्णों से विमुख हैं केवल मुख ने नाम की ओट ले रखी है स्वामी श्री हरिदाज जी नियमित तीन लाख नाम जब प्रती दिन करते थे इससे उनको डिगाने के लिए आई हुई वैश्या उनका तो कुछ बिगाड कर ही नहीं सकी स्वयम उसी का उधार हो गया स्वर्गिय पंडित श्री मोती लाल जी के द्वारा पूर्वा अभ्यास वश मृत्यू के कुछ समय पहले से ही गायत्री जब होने लगा था इसी प्रकार पूर्वा अभ्यास वश विश्व कवी श्री रविंद्रनाथ ठाकुर के पिता श्री द्विजेंद्रनाथ ठाकुर बहाय चेतना शुन्य अवस्था में आसन लगा कर बैठ गए थे और गायत्री जब करने लगे थे नाम का भ्यास होने पर अंतकाल में भगवान का नाम आ जाता है और अंतकाल की स्थिती के अनुसार उसे सहज ही भगवत प्राप्ती हो जाती है अतयव प्रति दिन नियमित संख्या से नाम जब अवश्य करना चाहिए एक संख्या साधक को रख लेनी चाहिए कि मैं चार माला, दस माला, सोला माला करूँगा उसके बाद बिना माला की करूँगा कई लोगों का प्रश्ण होता है कि भगवान का नाम है इसको गिंती से क्या लेना अरे भाई एक नियम बना लोग भई इतना गिंती से लूँगा उसके बाद बिना गिंती के लूँगा तो आपका इप्रशन हल हो जाएगा मनुष्य दिन भर बूलता नहीं है उसकी जीब अधिकान समय खाली रहती है वह यदि चाहे और इसमर्ण रखे तो आसानी से दिन भर में चलते फिरते एक लाख नाम जब कर सकता है नहीं तो 21,600 नाम की संख्या पूरी करही लेनी चाहिए क्योंकि दिन भर में ओसतन इतने श्वास हम लेते हैं अतयव इतना जप होने पर प्रतिश्वास एक नाम का जप हो गया यहां भगवन नाम की विशेश महीमा है जैश्री राधे